छोले भटूरे का नाम सुनते ही मुँह में पानी आने लगता है। जब भी छोले भटूरे खाने का मन करता है तो लोग बाहर से ऑर्डर कर लेते हैं, लेकिन इसे घर पर भी आसानी से बनाया जा सकता है। कुछ लोग भटूरा घर पर इसलिए नहीं बनाते हैं क्योंकि वह ठीक से फूलता नहीं है। यही नहीं, वह चाहे जितनी भी कोशिश कर ले, उनका भटूरा मार्केट में मिलने वाले भटूरे की तरह नहीं फूलता। फूला हुआ भटूरा न सिर्फ परोसने में अच्छा लगता है, बल्कि खाने में भी ये उतना ही टेस्टी लगता है। घर पर छोले बने हो तो भटूरे के साथ इसे खाने का अलग ही मज़ा होता है, लेकिन कई बार भटूरे बनाने में हम ऐसी गलतियां कर देते हैं कि भटूरे परफेक्ट नहीं बन पाते हैं। भटूरे बनाते समय कुछ ज़रूरी स्टेप हम मिस कर जाते हैं। तो आज मैं भटूरे बनाने का बेहद आसान तरीका बताऊंगी, जिसे फॉलो करने से भटूरे एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनेंगे। तो आइए जानते हैं फूले हुए भटूरे बनाने की सिंपल ट्रिक्स। सबसे पहले मैंने आधा किलोग्राम के करीब मैदा लिया है। इसे थोड़ा-थोड़ा करके छलनी में छान लेते हैं। दो टेबलस्पून बारीक रवा लिया है। छानते समय इसे भी मैदे में मिला देते हैं। इन सबको एक साथ छान लेने के बाद इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करते हैं। आधा चम्मच पीसी हुई चीनी और आधा चम्मच बेकिंग सोडा भी इसमें मिला देते हैं। इन सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद दो चम्मच ऑयल भी मिक्स कर देते हैं और चार चम्मच दही इसमें मिला देते हैं। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब आटे को थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गूंथ लेते हैं। पानी का इस्तेमाल हमें यहाँ पर ध्यान से करना होगा क्योंकि आटे में दही भी हमने मिक्स किया है। आटा न ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। भटूरे के आटे में मैंने यहाँ पर चीनी ऐड की है। चीनी से फर्मेंटेशन का प्रोसेस काफ़ी बढ़ जाता है, इसलिए भटूरे बनाते समय आटे में चीनी ज़रूर ऐड करें। चीनी से भटूरे का कलर भी एकदम निखर कर आता है। बस इसी तरह का आटा हमें लगाकर तैयार करना है, न ज़्यादा सख्त और न ही ज़्यादा सॉफ्ट। पूरा आटा लगाने में मुझे यहाँ पर लगभग डेढ़ कप के करीब पानी लगा है। थोड़ा सा ऑयल हाथों पर लगाकर आटे को अच्छे से गूंथ लेते हैं। इस दौरान आटे को थोड़ा-थोड़ा करके पटकते भी हैं, जिससे आटे में लचीलापन आ जाता है और जिस वजह से भटूरे काफ़ी सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनते हैं। आटे को हमें ऐसे पटकना है जैसे हम इस पर सारा गुस्सा उतार रहे हों। <laughs> बस आटे को थोड़ा सा ऑयल लगाकर एक सेपरेट बाउल में ढककर थर्टी मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम चाहे तो छोलों की भी तैयारी कर सकते हैं। अब थर्टी मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि आटा एकदम फूल गया है। थोड़ा और इसे नीट कर लेते हैं।
इसे हम जितना ज़्यादा नीट करेंगे, भटूरे उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। चूँकि इसमें सूजी हमने मिक्स की है तो इस वजह से इसे अच्छे से नीट करना बहुत ज़रूरी होता है। आटे से छोटे छोटे बॉल तैयार कर लेते हैं। जिस तरह से हम चपाती के लिए आटे की लोई बनाते हैं, बस उसी साइज़ की बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं। आधा किलो आटे में टोटल 20 भटूरे बनकर तैयार होंगे। मैंने यहाँ पर 16 भटूरे ही बनाए हैं, बाकी का आटा मैंने रख दिया है क्योंकि 16 भटूरों में हमारा खाना हो जाएगा। सारे बॉल्स पर ऑयल स्प्रेड कर देते हैं। ये प्रोसेस काफ़ी ज़रूरी है, इसे स्किप बिल्कुल भी ना करें क्योंकि बहुत से लोगों को शिकायत होती है कि भटूरा बेलते समय सिकुड़ जाता है, तो इस प्रोसेस से भटूरा बेलने के दौरान बिल्कुल भी श्रिंक नहीं होगा। ऑयल स्प्रेड करने के बाद इन सारी बॉल्स को ढककर 15 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ दिया था। बस अब 15 मिनट के बाद ये बॉल्स रेडी है भटूरा बनाने के लिए। थोड़ा सा ऑयल रोलिंग पिन और बोर्ड पर लगाएँगे ताकि आटा चिपके ना और आसानी से इसे बेल सके। भटूरा बेलते समय कॉर्नर से भी इसे बेलना है, नहीं तो ये बीच में से पतला और कॉर्नर से मोटा हो जाता है, जिस वजह से भी भटूरा फूलता नहीं है। यानी भटूरे को सभी तरफ से एक समान बेले। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भटूरे का आटा बेलते समय बिल्कुल भी श्रिंक नहीं हो रहा है। भटूरे को बार-बार उठाकर बेलने में अगर दिक्कत आ रही हो तो आप रोलिंग बोर्ड को घुमाकर भी भटूरे को बेल सकते हैं। भटूरा बेलकर तैयार हो चुका है। बस अब इसे सावधानी से एक तरफ से उठाकर गर्मा-गर्म तेल में डाल देते हैं। भटूरा डालते समय हमें ऑयल का टेम्परेचर हाई ही रखना है और भटूरा डालने के बाद हल्के हाथों से इसे दबाना है, जिससे भटूरा एकदम से फूल जाता है। बस भटूरा फूलते से इसे पलटा ले और गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम कर दे। यहाँ पर मैंने दूसरा भटूरा भी तेल में डाल दिया है और आप देख सकते हैं कि भटूरे बिल्कुल गुब्बारे की तरह फूलकर तैयार हुए हैं। बस तो तैयार है ये गर्मा गर्म सॉफ्ट और फ्लफी भटूरे। दिख रहे हैं ना बिल्कुल गुब्बारों की तरह। जितने दिखने में ये अच्छे लग रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी बने हैं। गर्मा गर्म भटूरों को छोलों के साथ सर्व करें। कुछ बातों का ध्यान रखकर कोई भी इसे आसानी से बना सकता है। बस भटूरा बनाते समय ध्यान ये रखना है कि इसका आटा बहुत ज़्यादा सख्त नहीं रखना है, सॉफ्ट रखना है और जो सूजी हमने इसमें मिलाई है वो बारीक वाली ले और आटे में चीनी ज़रूर मिलाएं। आटे को अच्छे से गूँथें और इसे दो बार रेस्ट पर रखें, एक बार आटा गूँथने के बाद और दूसरी बार इसकी बॉल्स तैयार करने के बाद। बस ये टिप्स और ट्रिक्स ध्यान में रखकर भटूरे बनाएंगे तो बिल्कुल मार्केट जैसे भटूरे बनेंगे। छोले भटूरे बेहद ही मशहूर होते हैं, लगभग पूरे भारत में इसे पसंद किया जाता है। ये ऐसी फूड डिश है जिसे बच्चे हो या बड़े सभी चाव से खाता पसंद करते हैं। ये ऐसी रेसिपी है जिसे आप ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर में भी खा सकते हैं। बस तो कुछ आसान टिप्स और ट्रिक्स से आप भी मार्केट जैसे गुब्बारे की तरह फूले हुए भटूरे घर पर आसानी से बना सकते हैं। एक बार भटूरों को मेरे बताए तरीके से बनाएंगे तो आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि इस तरीके से भटूरे एकदम परफेक्ट बनेंगे।